दोस्तो कैसे हैं आप लोग आज हम देखने वाले हैं कुछ फनी और मज़िदार से काटो यह मेरी सेकिंड रियक्शन इडियों है जो लोग शुरू करते हैं आप अपने इडियों को और कि जिसमें डाइप में यह लाइप कर देखें तो आज से कुछ समय पहले मतलब एक साल पहले मैं और मेरे ऑनलाइन दोस रोज की तरह किसी भलतू चीज पर आर्ग्यूमेंट कर रहे होते हैं कि क्यू हाती कूद नहीं सकते और कैसे अगर तुम कंबल से पैर भार निकाल के सोते हो तो कोई मॉल सरिया चूड़े ला कि तुम पर कोई कुछ ही नहीं करेगा फिर पार अंदर कर लिया तु तु अगली बार में बताता हूं तुझे चैन से सोएगा ना तु ले तरह लाइट ओन कर दिया अब थंड में विस्तर से उठना पड़ेगा ले तरह पंखा भी ओन कर दिया अब तो ऐसी किसी बात पर आर्ग्य कर दोस्त कभी मिलने सकते हैं इंफेक्ट ऑलाइन दोस्त जैसी तो कोई चीजी नहीं होती हम सब तो रर रोबोट हैं आयू तो हमारा दोस्त होई नहीं सकता हम जा रहे हैं फिर उन लोगों ने एक दूसरे के गले में हट डाला और नजानी क्यों घुस्से में दोरेमोन का सॉंग आने लग गए वो भी तमील में है कंसी मिट्ट नेरो तीले उलग तन नहीं क्या अब नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ था सौरी गाइस कुछ माहिनों से जिन्दगी थोड़ी साही नहीं चल रही है इसलिए इसे जोक सा जाते हैं कभी कवार सप्राइजिंगली मेरे ऑन मुंबाई प्लेण की जगर ट्रेन से जाना पड़ता है नहीं में एरपोर्ट पे फटा का लगाता हूँ नहीं पकडाया था थे कुछ रिशंस थी के सच मे थे तो में रात में ट्रेन में बैठ तो और सुब में मुंबाई पोच आता हूँ अब जो मुंबाई पहली बार आ करना पड़ जाएगा तुम्हें आपको नहीं मुझे कुली करना पड़ जाएगा करना पड़ेगा रुको कुली अंगी भीया इन्हें उपर तक छोड़िया हो यार पागल हो क्या मिया उपर तक जाना है तो स्पेस्चूट कि दर है तुम्हारा और ऑक्सिजन बहुत कम है हम लोग क्या बहुत उपर कड़े मिया देखो यहां से वह मांट एवरेस भी दिखता और फिर अपने ही शहर के स्टेशन से घर जाने में पोने साथ महीन है अब तुम बोलो कि नॉट्यो टैप तो बहुत ही विलेच पीपल है हाँ तो ठीक हूँ मैं नहीं होते हैं हमारे आपे एक्सलरेशन भाई उसको एसकलेटर को आगे बढ़ाते है मुंबाई जाने से पह कि अपने टाइम आएगा भी लिखा था त्यूंकि मुंबाई में थोडिया मेरी दिखनी जी है कोने अंबानी है किदर रहता है वो है क्या उसके पास यह तो वह आट वाला पूछता ही किदर जाओगे इधर मैं फूल मुंबाई के स्वैग में क्या बोलते आट वाले च्छ हैरी में तुम आओ क्यों जा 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 अरो भग भग मातर है कड़कती धूप में मुझरा दिखा रहे हैं मेरे को अभी भी जादा दूर नी गाय है और तो से चीप सकता हूँ हम लोग हमारी मुंबाई की अपाटमेंट आ जाते हैं वहाँ पर थोड़ा सा रेस करते हैं क्यू पीचे पड़े हो आमारे जाओ ना जा मजा कर रहो जाई तरा साथ रूपे की टैक्सी करनी पड़ी इस डापसेल यह किटने ओते साथ्य रूपे उपए शाथ-टैक्सी। तुम साथ सो रुपए में वापिस उसी टैक्सी में बैट के स्टेशन जा सकते हो बाई सब मैंने साथ सो पचास कर लिया रे कितनी महंगी है मुम्माई तो अब मैं और मेरा दोस डैस के हम लोग हमारे बाकी दोस से पहले आ गयते हैं तो अब हमारे पास कुछ करने के लिए नहीं था तो भी मुझे मेरी एक फीमेल फ्रेंड ने मॉल में मिलने बुला लिया तो हम लोग चाते हैं मिलने वापिस साथ सो लगा के यह मुम्माई बेना तो मेरी दोस्ते नहीं मुझे एक मुझे देखने बुलाये था अवतार मुवी में जादा कुछ खास धानी कुछ नीले लोग नंगे होके पानी में भाग रहे होते हैं रोबोट मशीन से बचके यह मुवी मैंने थ्रीडी में देखी थी जादा कुछ चेंज नहीं हुआ अब बस वो नंगे लोग मेरे साइट से निकल के भाग रहे थे हम यह जंग जीत के रहेंगे सर वो सब तो ठीक है वो आदमी कोन है अरे वो हमारी मुवी देख रहा है थ्रीडी में उसे तो मज़े ही आजाएगा जब हम सब नंगे होके उसके सामने से भागेंगे मेरी बात सुनो सब लोग हम लोग उसके भौट पास से भागेंगे लेकिन उसे टच नहीं करेंगे जीमी मैंने तो अपने हाथ भी किली कर लिये सूसे जैसी में नंगा होके उसके पास से भगूँगा अपने हाथ उस पे लपलपा दूँगा छीटों से उसे लगेगा मूवी और रियल है मेरी जिस फ्रेंड ने मुझे मॉल में बुलाया था उस दिन उसका बड़े था और मैं इदर बेशरम बेहया खाली हाथ गया था पिल्कुल उस लेंडू बच्चे की तरह जो बट्टे पाटी में खाली हाथ आजाता है फ्री का नमकीन और केक दे दो बस उसे तो ये बच्चे इधर में था चीज़े अभी इधर खतम नहीं है उस बंदी ने फिर मुझे गिफ्ट दे दिया चीज़े अब सीरियस हो गई है दुनिया का सबसे बड़ा क्राइम इधर ठीक है इधर है और फिर आता है किसी के बट्टे पे उनसा ही गिफ्ट ले लेना इधर पहले तो मुझे समझ में नहीं आए कि बंदी मुझे टॉंट मार रही है कि सच में गिफ्ट दे रही है मुझे उस समय इतनी जादा शरम की अनुभूती और आभास हो रहा था मैना मन कर रहा था उटके भग जाऊ हुआ से अडे वो और भार बोत गर्मी है ना इसलिए मेरे सुचे फ्राइट स्प्राइट पी लुआ के और परिपरी फ्राइट मेरे फेवरिट है देखो अगर उस ताइम में चाहता तो अपने पीछे वाले जेप से बटवा निकालके एक पचास कर करारा नोट और एक रुपया लगा के बटा लिभाबा बना के उसे दे देता लेकिन मैं कोई 80 साल का धादा जी नहीं हूँ आप बस यहाँ पर यह सो नो का अंसर दे के लाकों में पैसे कमा सकते हो प्रूब हो एक ट्रस्टेड है पर इस पर एक करोर से भी ज्यादा यूजर्स है यहाँ पर क्रिकेट, फाइनेंस, इंटेटेंडमेंट और कई सारी कैटिगरीस में कोशन्स है जैसे अभी T20 सिरीज में इंडिया वसेस आइलेंड में कौन जितेगा, इंडिया ही जितेगी, तो मैंने यहाँ यहाँ यहस तबा के क्वांटिटी स्लाइडर को बढ़ा दिया, अब अगर मेरा ओपिनियन सही होता है तो मुझे रियल कैश मिलेगा अरे लेकिन विराट कोली भाई मैंना आपको कब पकड़ा? यहाँ तुम गुगल पे, पे, टीम, यूपी आई की मदद से अराम से 24-7 विट्राओ कर सकते हो ओ बाइद अवे मैं पुलीस हूँ, तुमारे बेस्मेंट की जानकरी मिली थी और प्रोबो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाउनलोड करने पर हम सभी को 25 रुपे का वेलकम बोनस भी मिलेगा तो अब भी जाके डाउनलोड करो रात तक मेरे बागी दोस्त पी आ गए थे, तो फिर हमने मुंबाई की फेमस जगए अरे वहीं चाह सब लोग चाते है गूमने के लिए, तो वहाँ गूमना स्टार्ट कर दिया लेकिन जब तुम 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 तुमारे दोस्तों के साथ रहते हो, तुमारे दिमाग में मश्टी रहती है तो एक मॉल में हमें एक सांड वाला जूला दिखता है अब उसे देखके एक 21 साल का मैचोर आदमी क्या करता बापा बहुत बेमार है, भैन की भी शादी करवानी है मुझे लगता है सांडू में तुम पे घुमी घुमी का दिकली थोड़ा बड़ा हो चुका हो लेकिन मेरे 20 साल के तो उसने क्या किया घुमी घुमी अब यहां एक सांड को दुसरे सांड पर चड़ता हो, देख हमें भी मस्ती जूटी हम भी भाग क्यों है जूले के पास बाइया और देख चलाओ, बाइया और चलाओ देख मैं मुंबाई में एंगरी प्रास्ची भी मिला था, उन्होंने मुझे अपनी बिल्ली से खेलने दिया था और अपना मास्क भी पहनने दिया था, अच्छे चलो मास्क मेने बिना पुछे पहन लिया था कैमरे फुटेज में तो आई गया हूँगा मैं मैं वहाँ पर अपने मैनेजर सोरप्या से भी मिला था, हम लोग मुंबाई में लास्न जू बीच पर गए था वहाँ पर सब कुछ बढ़िया था, धंडी धंडी हवाय चल रही थी, सब कुछ बढ़िया था लेकिन फिर आस्मान में कही से उड़ने वाली बंदर प्रजादी छा गई, यह बंदर प्रजादी फुक्के की बनी थी, मेरा नाम है भुबली बंदर, मैं इंसानियत पे कब्जा करने आया हूँ, तो चप चप अपने बुछने है दोस्त, क्या तुम प्लीज मेरी बंद में हावा बर सकते हो, मुझे तुम्हारी दुनिया पे कब्जा कर, सोना अपने उसने क्या कहा भी, नाय, प्लीज, मुझे कोई दिक्कत निया, हाँ, कम्लेस, कम्लेस, हाँ मैंने सुन लिया था पहली बार में, कम्लेस में जानती हम दोनों जादा क्लोस नहीं है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं तुम एक बंदर के साथ संबन बना लोगे, मैं जा रही हूँ, कम्लेस, जाने लो उसे, मैं तुमें उससे भी जादा चीज़े दे सकता हूँ मुंबाई की बाद हम लोग निकलते एक गोवा के लिए, गोवा काफी चल जगा थी, मैं वहाँ पर काला भी हो गया था, दिन भर बीच पर धूप में बटकने के कारण सच में वहाँ पर धूप तो बहुत ही जादा थी, मतलब इतनी जादा कि जमीन के अंदर से लोग भार जिसमें तुम्हें बोट से समुंदर के बीच ओ बीच ले जाएंगे और पतंगा पना के उडा देंगे, एक और चीज रहती है, जब तुम समुंदर के बीच ओ बीच पोचते हो ना, तो वो बोट वाला तुमसे पूछते है कि तुम्हें पानी में जाना है क्या तो आप य इसमें कोई दूर से शार्क बार के देख रहा होता तो ईसे भी tyreया आती और अधिक पर बेटा, झालुण ना वरनना ऐसे चलो बार चलो चलो जिए से वो बोट वाले ने मेरीक को उपर लिया अरे भईया क्या बच्चे ऐसे चिला रहे थे, स्विमिंग सिका रहे थे तुमको अच्छा, समुनर में वो भी तेरे को ड्राइविंग सिकाने का बोलता तो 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 रॉकेट में पिठा दे था मेरे को पागल सबने न मेरा बहुत मज़ा गुड़ाए कि पानी में गया बच्चो जैसा रो रहा था लेकिन वो कहते है न सब का टाइम आता है हम लोग न उसके बाद एक बनाना राइड पे जाते हैं जिस पे तुमें एक बनाना शेप चीज पे बिठाते हैं पीचर लाइफ काड आ रहा है और भाया इतनी तूर जाओगा तो सच में मर जाओगे मेरे पास क्लिप पड़ी इदर सब की रोते हुए में लगा दूँगा पर खेर कुछ भी बोलू ये ट्रिप मेरे ले वन ओफ ता बेस ट्रिप ती अपने दोस्तों के साथ आई होप तुम्हें ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर नहीं भी आती है तो बस इतना सा रुक साओ ठीके बस इतना सा मैं एक बहुत ही प्यारी चीज़ पर काम कर रहा हुँ ठीके बस वो आ ही गई ये यही पर ये बस आ गई और अगर तुम्हारी पास भी किसी चीज़ का उपीन है तो अभी प्रोफो डाउनलोड करो तुम्हें वैलकम बोनस में 25 रुपे में मिल जाएंगे पर खेर इस वीडियो को लाइक कर दो तो शवार के वीज़ ए कि नही नहीं जाएंगे टा कर दो वाई पाई